Hi traders, this is Gurpreet Singh here once again. Welcome back to our channel. So today in this video I am going to discuss about support and resistance और मैं प्राइस एक्शन की कुछ साइकोलॉजीज के ऊपर बात करने वाला हूँ जो अक्सर मैं लाइव मार्केट में देखता हूँ, जो ऑब्जर्व करता हूँ और जिस साइकोलॉजी के ऊपर मेरे ट्रेड्स होते हैं मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सो बेसिकली जो मेरे जो ज़्यादातर ट्रेड होते हैं वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग ही होते हैं। सो, आज मैं आप लोगों को एक अपनी भाषा में जैसे अपनी भाषा में जैसे मैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को जो मतलब समझता हूँ मैं आपको वो समझाने वाला हूँ। सो, अगर मैं आप लोगों को बताऊँ मेरे लिए जो support and resistance basically it is nothing. तो मेरे लिए जो support and resistance point of interest का एक लेवल, बेसिकली अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको एक लैंग्वेज में डिफाइन करूँ तो मेरे लिए पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट लेवल्स होते हैं। पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट मतलब क्या हुआ, मान के चलिए जैसे एक लेवल है और इस लेवल के नीचे मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे जब ये इस लेवल के पास आएगा तो मार्केट में यहाँ पे दो तरीके की इंटरेस्ट क्रिएट होंगे लोगों में। एक तो यहाँ पे कुछ लोग यहाँ पे सोच रहे हैं कि भाई ये लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे अपन लोग सेल करते हैं। दूसरे लोग ये होंगे यहाँ पे सोच रहे होंगे ब्रेकआउट, ठीक है। तो दो प्रोस्पेक्टिव तैयार हो गए ना यहाँ पे, दो तरीके की लोगों की सोच होगी। तो बेसिकली क्या है, ये एक वो लेवल है जो हमें पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट दिखाता है, जहाँ पे लोगों की इंटरेस्ट का पता चलता है कि लोग यहाँ पे क्या करने वाले, बाई करने वाले कि सेल करने वाले। So basically this is a resistance level. Same as it is support की बात करी जाए तो सपोर्ट में भी सेम वही चीज़ है। अगर मार्केट सपोर्ट के ऊपर ट्रेड कर रहा है, किसी लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो वो लेवल के ऊपर दो तरीके से नहीं हो सकते हैं। एक तो यहाँ से रिवर्सल, लोग बाई के लिए बैठे हैं, या फिर कुछ लोग यहाँ पे सेल के लिए बैठे हैं। तो दो तरीके की साइकोलॉजी मार्केट में काम करती है। तो बेसिकली सो अगर मैं इस पूरी साइकोलॉजी को, ये पूरे चीज़ को डिफाइन करूँ तो मैं एक वर्ड में जो डिफाइन करूँगा, basically support and resistance is nothing, it is just a point of interest level. बस यही चीज़ अपने को समझनी है। अभी ये चीज़ को मैं और थोड़ा एडवांस लेके चलता हूँ कि इसको मैं अपनी प्राइस एक्शन में कैसे यूज़ करता हूँ, मैं अपनी ट्रेडिंग स्टाइल में कैसे यूज़ करता हूँ। तो उसके लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा, आपको एक पिक्चर क्लियर चार्ट दिखाता हूँ, यानी कि ये मैं जो कैंडल्स आपको दिख रही हैं ये हाइड करता हूँ। सॉरी, ये मैंने इंडिकेटर हाइड कर दिया, आई नीड टू ओके, हाँ अभी कैंडल हाइड कर दी। अभी इस चीज़ की साइकोलॉजी समझें तो देखिए बेसिकली यहाँ पे मेरे पास तीन तरीके की लाइंस हैं। आप ये ऑरेंज कलर का लाइन देख रहे हो on the top, this is basically previous day high, ठीक है। सो ये जो ब्लैक कलर का line basically this is a previous day close line, और ये जो मेरा लाइन है this is previous day low line. So यहाँ पे बेसिकली ये जो लेवल है बेसिकली क्या चीज़, ये लेवल मेरे को क्या दर्शाते हैं, ये बेसिकली ये जो लेवल्स मेरे को दर्शाते हैं या दिखाते हैं मार्केट में, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दिखाते हैं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस।
तो मैं बेसिकली इन लेवल के बेसिस पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ही ट्रेड करता हूँ। मान के चलिए एक एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे मार्केट खुला है तो ये लेवल क्या करेगा, ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर मान के चलिए नीचे की साइड मार्केट है तो ये लेवल क्या करेगा, सपोर्ट का काम करेगा। बेसिकली I am, मतलब मैं जो ट्रेड करता हूँ वो बेसिकली सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर बेसिस पे ही ट्रेड करता हूँ। अभी हम बात करते हैं कि मान के चलिए ये मार्केट था फ्राइडे का, ठीक है, और ये मार्केट हमारे पास खुलने वाला मंडे के लिए। फ्राइडे के हमारे पास लेवल्स हैं, फ्राइडे के लेवल से हमने ये वाले लेवल्स निकाले, लेकिन ये हमारे पास मार्केट बना नहीं हुआ, ये मार्केट हम लाइव में कैसे ट्रेड करेंगे, तो उसके पीछे हमारी क्या साइकोलॉजी होगी। ये मार्केट तो हो गया हमारा, बीत गया, ठीक है, लेकिन ये हमने कल के लेवल मार्केट के लेवल से हाई लो से वो लेवल निकाल लिए, ठीक है, तो ये हम इसको कैसे ट्रेड करेंगे, मैं आपको वो साइकोलॉजी, तो मार्केट में लगभग चार से पांच तरीके की साइकोलॉजी होती है, वो साइकोलॉजी को समझने की कोशिश। देखिए पहली साइकोलॉजी ये है कि मार्केट आपका पीडीसी एंड पीडीएल के बीच में खुल सकता है, ठीक है, इन बिटवीन खुला। तो इस तरीके में भी दो तरीके की साइकोलॉजी रहेगी कि मार्केट, अगर मार्केट में बायर स्ट्रॉन्ग है तो वो क्या करेंगे, वो मार्केट को पहले कैंडल का हाई तोड़ेगा और ऊपर ले जाएंगे। This is the first psychology. दूसरी साइकोलॉजी क्या है कि कहीं ना कहीं सेलर स्ट्रॉन्ग है, वो पहले टेक में जैसे ही पहले कैंडल का लो निकलेगा वो मार्केट को नीचे ले जाएंगे। This is the second psychology. Okay, अभी ये हो गई दो साइकोलॉजी। तीसरी साइकोलॉजी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, वो भी इसी का एडवांस वर्जन है। कुछ बायर यहाँ पे क्या करेंगे, बाई करेंगे, ठीक है, उनको पता है ये थर्ड साइकोलॉजी है, उनको पता है कि मार्केट में ऊपर मेरे पास एक इंपॉर्टेंट लेवल है, क्लोजिंग लेवल, तो वो क्या करेंगे, यहाँ पे वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और यहाँ पे फिर उल्टा वो सेल कर देंगे, तो वो मार्केट को नीचे ले आएंगे। This is the third psychology. Same as it is एक और साइकोलॉजी है यहाँ पे, चौथी साइकोलॉजी, कि कहीं ना कहीं सेलर स्ट्रॉन्ग है, उन्होंने पहले टेक में मार्केट को नीचे ले गए और उनको पता है कि नीचे एक सपोर्ट लेवल है, तो वहाँ से उन्होंने बाइंग किया। एक ये साइकोलॉजी हो गई, ठीक है। चौथी साइकोलॉजी, ये आपकी चौथी फोर्थ साइकोलॉजी है, ठीक है। और फिफ्थ साइकोलॉजी क्या है कि मार्केट में ऊपर से यहाँ पे पीडीसी या ये कोई भी सपोर्ट लेवल हो सकता है, कहीं पे भी कोई भी रेजिस्टेंस लेवल हो सकता है, कोई कहीं पे कई बार क्या होता है पीडीसी नीचे होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी बेसिकली। सो अभी यहाँ पे क्या है, पांचवी साइकोलॉजी क्या हो सकती है, मार्केट हो सकता है कि इस जोन के अंदर ही ट्रेड करता रहे, यानी कि ऊपर से सेलर प्रेशर है, नीचे से बाइंग प्रेशर है, बाइंग प्रेशर के साथ फिर मार्केट ऊपर फिर नीचे, यानी कि एक तरीके का आप बोल सकते हो कि पूरा दिन मार्केट एक रेंज बाउंड भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द, ठीक है, सिचुएशन और डिपेंडिंग ऑन द लेवल्स. तो ये कुछ प्रकार का सिनेरियो अक्सर हमें जो साइकोलॉजी है वो देखने को मिलती है। अक्सर मार्केट का जो स्ट्रक्चर होता है वो ऐसे ही चलता है, ठीक है। एक तो ये हो गई in between the level, same as it is. अगला साइकोलॉजी मैं आपको क्या दिखाता हूँ, अभी मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको चलिए अभी एक तो ये हो गया, एक ये हो गया कि मार्केट तीनों लेवल के नीचे खुलता है तो उसमें भी सेम साइकोलॉजी रहेगी।
अगर कहीं ना कहीं गैप डाउन अच्छा खासा खुलेगा तो मतलब कि प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, तो मार्केट ऊपर भी जा सकती है, ठीक है। This is again an another psychology, first psychology. ये लेवल के नीचे की साइकोलॉजी की बात हो रही है। सेम एज अगर कहीं ना कहीं सेलर स्ट्रॉन्ग है तो वो नीचे ले जाएंगे, सेकंड साइकोलॉजी, ठीक है। फिर अगला साइकोलॉजी क्या सेम वही स्ट्रक्चर का जो साइकोलॉजी वो रहेगा सेम ही रहेगा कि ऊपर ले जाएंगे फिर प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो ये जो चीज़ है ना, ये जो बीच में आपको मैंने चार पांच तरीके के साइकोलॉजीज जो बताए हैं, अक्सर मार्केट में यही चीज़ चलती है, ठीक है। भले ही मार्केट में लेवल के नीचे मार्केट ट्रेड हो रहा है, भले ही लेवल के ऊपर ट्रेड हो रहा है, भले ही या फिर किसी कंजस्टेड जोन, जैसे कि ये एक, एक कंजस्टेड जोन है, हो सकता है कि मार्केट इसी के बीच में ट्रेड करता रहे, हो सकता है कि ये जैसे यहाँ पे लेवल छोटा तो ये तीनों लेवल के बीच में ट्रेड करता जाए, डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन। हो सकता है कि किसी दिन मार्केट आपको इतने इसी जोन में ट्रेड करता रहे मिले, हो सकता है किसी दिन आपको मार्केट इसी जोन में ट्रेड करता मिले, है ना। इसी के ऊपर आपको अपनी साइकोलॉजी को स्ट्रॉन्ग करना है, इसी के ऊपर अपने प्राइस एक्शन को स्ट्रॉन्ग करना है, इसी के ऊपर आपको ट्रेड करना है। अगर आप इस साइकोलॉजी को समझना शुरू कर दोगे तो डेफिनेटली आप, मैं आपको चैलेंज देता हूं कि अगर आप इस चीज़ को फॉलो कर ले तो आप एक साल के अंदर ईजिली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं, ईजिली। यहाँ पे हम कोई इंडिकेटर के ऊपर काम नहीं कर रहे, we are just working on the support and resistance level. Market में कुछ नहीं है, मार्केट हमेशा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर ही काम करता है और ये पूरी दुनिया जब तक मार्केट चलता है और ये चलता रहेगा, ठीक है। सुपर ट्रेंड लगा लिया, एमएसीडी लगा लिया, वो सारे लैगिंग इंडिकेटर हैं, उनका कोई यूज़ नहीं है। वर्क आप लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करो जो आपकी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, यानी कि हमारे लिए previous day high important level है, ठीक है। अगर प्रीवियस डे हाई से मार्केट गिर रहा है तो मतलब कि वहाँ कोई ना कोई सेलर बैठा तो इसलिए मार्केट को वो पुश करके नीचे लेके आया ना, ठीक है। अगर प्रीवियस डे लो है, प्रीवियस डे लो से मार्केट घूमा है और अच्छा खासा रिकवर कर गया, तो वहाँ वहाँ से रिकवर क्यों किया? क्योंकि वहाँ पे कोई ना कोई बायर बैठा हुआ है सपोर्ट पे, इसलिए मार्केट रिकवर किया है। तो वो जो लेवल है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए है। और अगर आप इन तीन लेवल्स के ऊपर मास्टरी कर लो, यानी कि previous day high plus previous day low, PDC sorry previous day close plus previous day low, अगर आप तीन लेवल्स को ईजिली समझना शुरू कर दो तो आप ईजिली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं, ठीक है। तो आज का ये जो मैंने पूरा बनाया, ये पूरा जो स्ट्रक्चर आपको समझाया, ये टोटली साइकोलॉजी के ऊपर था, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर था कि मैं कैसे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को देखता हूँ। हो सकता है कि मेरे जैसे और भी लोग हों वो इस तरीके से नज़र, इस नज़र से देखते हों, लेकिन कुछ लोग अलग नज़र से भी देखते हों, तो सबका अपना अपना नज़र है। लेकिन मैं जो ट्रेडिंग करता हूँ, जो मेरी ट्रेडिंग होती है वो बेसिकली इन्हीं चीज़ों के ऊपर होती है, ठीक है। और इन्हीं चीज़ों को यूज़ करके मैं पिछले तीन महीने से अच्छा प्रॉफिटेबल हूँ। बैक टू बैक मेरे, आप देख सकते हैं मेरे Telegram में जाके देखिएगा, बैक टू बैक मैं जो जो ट्रेड लेता हूँ मैं स्क्रीनशॉट डालता रहता हूँ। जैसे ही मेरा ट्रेड एग्जिट होता है मैं तुरंत स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ ग्रुप में कि भाई मैंने ये ट्रेड लिया था, इसके पीछे ये रीज़न था। तो वो जो सारे ट्रेड होते हैं वो मेरे इसी साइकोलॉजी के ऊपर बेस्ड होते हैं, ठीक है। हालांकि मैं साथ में डेटा भी यूज़ करता हूँ, basically those are another second confirmation, my first confirmation is price action. So आप इस चीज़ के ऊपर जितना काम करोगे, जितना रिसर्च करोगे, ईजिली आप प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, और हमारे Telegram को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है, फ्री लर्निंग Telegram, तो आप प्लीज़ उसको ज्वाइन करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। धन्यवाद।